नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 67th BPSC re exam PT 2022 के लिए प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर 8 है। इसका पहले 7 प्रैक्टिस सेट अपने चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। ये आपके जो प्रैक्टिस सेट है Volume 3 का है। इसका पहले Volume 1 और 2 अपने चैनल पर अपलोड है, उसे भी आप लोग जाके देख सकते हैं। और देखिए, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए कि आपका जो प्रैक्टिस सेट है कंप्लीट नहीं होगा। हमें याद है कि इसे हमें कंप्लीट करना है। तो आज 8 अपलोड हो रहा है, तो 4 प्रैक्टिस सेट और बचेगा, तो उसे हम लोग प्रयास करेंगे कि अगले 10 दिन में इसे अपलोड कर देंगे। और आपके इसमें दो आपके 67th BPSC का जो एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था उसका पेपर है, तो उसे भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और जो CDPO exam हुआ था उसका भी पेपर है, उसे भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, हम सारे कंप्लीट कर देंगे। जो आपके 5000 क्वेश्चन है उसे तो देखिए 5000 कंप्लीट करने में अब तो हम 100% नहीं कर सकते हैं कि हम कंप्लीट कर ही देंगे, लेकिन प्रयास करेंगे कि इससे भी आपकी कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ गया, तो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा उसी को कंप्लीट किया जाएगा। और इसका PDF के लिए Telegram group आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। स्वराजवादी नेताओं को सुयोग्य, ईमानदार एवं देशभक्त की संज्ञा निम्नलिखित में से किसने दी थी? तो किसके द्वारा दिया गया था? महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। औरंगजेब द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को भारत से निष्कासित कर दिया गया था? तो किसे कर दिया गया था? जॉन चाइल्ड को कर दिया गया था। जॉन चाइल्ड को कर दिया गया था। कब किया गया था? तो 1668 में, 1668 में किया गया था। भारत में सर्वप्रथम सूती वस्त्र उद्योग कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत में जो है सर्वप्रथम जो सूती वस्त्र उद्योग है फोर्ट ग्लोस्टर में स्थापित किया गया था, फोर्ट ग्लोस्टर में। लेकिन यह असफल रहता है। अगर पूछा जाएगा कि पहली बार जो है भारत में सूती वस्त्र उद्योग जो है सफल कहाँ पर लगाया गया, तो 1853 में जो है कहाँ पर लगाया गया? बम्बई में लगाया गया। जबकि फोर्ट ग्लोस्टर में कब लगाया गया था? तो 1818 में लगाया गया था, 1818 में लगाया गया था। रामचंद्र पांडुरंग किस क्रांतिकारी का वास्तविक नाम है? रामचंद्र पांडुरंग किस क्रांतिकारी का वास्तविक नाम है? तो तात्या टोपे का वास्तविक नाम है। रामोसी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? जो रामोसी विद्रोह है इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो चित्तर सिंह के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। किसके द्वारा? चित्तर सिंह के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। किस वर्ष लॉर्ड वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की?
तो लॉर्ड वेलेजली के द्वारा जो है कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1800 में किया गया है। कब किया गया है? 1800 में किया गया है। लेकिन आपको याद रखना है कि जो ये फोर्ट विलियम कॉलेज है इसे बंद कब कर दिया गया? तो 1802 में बंद कर दिया गया है। और जो फोर्ट विलियम कॉलेज था इसके स्थान पर जो है, इसके स्थान पर इंग्लैंड में जो है हेलेबरी कॉलेज की स्थापना किया गया, जहां पर जो सिविल सेवा के अधिकारी थे उनका प्रशिक्षण किया जाता था। 1902 में जो है सर थॉमस रेले की अध्यक्षता में गठित विश्वविद्यालय आयोग में निम्नलिखित में से किस भारतीय को शामिल किया गया था? तो किसे शामिल किया गया था? तो सैयद हुसैन बिलग्रामी, सैयद हुसैन बिलग्रामी और जस्टिस गुरुदास बनर्जी को शामिल किया गया था। तो एक से अधिक ऑप्शन ठीक हो जाएगा, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे दोबारा देख लीजिए। 1902 में जो है सर थॉमस रेले की अध्यक्षता में गठित विश्वविद्यालय आयोग में निम्नलिखित में से किस भारतीय को शामिल किया गया है? तो सैयद हुसैन बिलग्रामी और जस्टिस गुरुदास बनर्जी को शामिल किया गया है। देखिए बगल में कुछ कोई काम कर रहा है तो थोड़ा आपको आवाज़ आएगा, तो परेशान ज़्यादा मत होइएगा। निम्नलिखित में से कौन आपके सही सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए कौन सही सम्मिलित नहीं है। अधिनियम और गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में दिया गया है, मतलब कि या तो गवर्नर जनरल हो सकता है या तो वायसराय हो सकता है। अनुज्ञप्ति नियम 1823 जब जारी किया गया तो इस समय जो है गवर्नर कौन था? तो जॉन एडम्स था, ठीक है, जॉन एडम्स था। पंजीकरण अधिनियम 1867 जब जारी किया गया तो इस समय वायसराय लॉर्ड लिटन था, लॉर्ड लिटन था, ये आपकी गलत है, लॉर्ड लिटन नहीं था, तो कौन था? लॉर्ड लॉरेंस था, लॉर्ड लॉरेंस था, ठीक है। उसके बाद है कि भारतीय समाचार पत्र अधिनियम 1910 लॉर्ड मिंटो सेकेंड के शासनकाल में पारित किया गया, तो ये ठीक है। उसके बाद है पत्रेक्षण अधिनियम 1799, उस समय लॉर्ड वेलेजली था, तो आपका ये भी ठीक है। तो गलत कौन हो जाएगा? बी आपके गलत हो जाएगा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने कृषि विभाग एवं वाणिज्य विभाग का गठन किया था? किस गवर्नर जनरल ने जो है कृषि विभाग एवं वाणिज्य विभाग का गठन किया था? तो ये किया गया था लॉर्ड मेयो के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड मेयो के द्वारा किया गया था। और कब किया गया था? 1872 में किया गया था, 1872 में किया गया था।
बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा जो है 19 जुलाई 1905 को किया गया था। बंगाल विभाजन लागू कब हुआ था? तो बंगाल विभाजन जो है 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ था। नेक्स्ट है, अलीपुर षड्यंत्र केस में अरविंद घोष का बचाव निम्नलिखित में से किसने किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? चितरंजन दास के द्वारा किया गया था। अलीपुर षड्यंत्र केस में अरविंद घोष का बचाव किसके द्वारा? चितरंजन दास जी के द्वारा किया गया था। जो अलीगढ़ षड्यंत्र केस ये कब हुआ था? तो 1908 में हुआ था, 1908 में हुआ था। और जो अरविंद घोष हैं इन्हें बरी कर दिया गया था, किनके बचाव के कारण? चितरंजन दास के बचाव के कारण। सूची 1 को सूची 2 के साथ सुमिलित करना है तो सुमिलित कर लीजिए। विद्रोह का केंद्र और दमनकर्ता। दिल्ली में जो विद्रोह हुआ था उसका दमन कौन किया था? तो निकोलसन और हडसन ने किया था, निकोलसन और हडसन ने किया था। जो कानपुर में विद्रोह हुआ था उसे कौन दबाया था? तो कैंपबेल ने दबाया था। झांसी में हुरोज ने दबाया था, हुरोज ने दबाया था। इलाहाबाद में कर्नल नील ने दबाया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1 3 2 4। रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने पूरे देश में किस तिथि को जो है हड़ताल के आयोजन का आह्वान किया था? तो किस तिथि को किया था? 6 अप्रैल 1919 को, 6 अप्रैल 1919 को। कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रांतीय कांग्रेस कमेटी को भाषाई आधार पर पुनर्गठित करने का निर्णय लिया गया? कांग्रेस के किस अधिवेशन में जो है प्रांतीय कांग्रेस कमेटी को भाषाई आधार पर जो है पुनर्गठित करने का निर्णय लिया गया? तो नागपुर अधिवेशन 1920 में लिया गया था, नागपुर अधिवेशन 1920 में। इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो राघवाचार्य कर रहे थे, विजय राघवाचार्य। यहाँ पर लिख देते हैं विजय राघवाचार्य इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। इसे नोट कीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा युग में जो है सुमिलित नहीं है? इसमें से कौन सा युग में जो है सुमिलित नहीं है? समाचार पत्र और प्रकाशन। जो जस्टिस समाचार पत्र है इसका प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? MR के द्वारा किया गया, बिल्कुल ठीक है। इंडिपेंडेंट BR Ambedkar के द्वारा किया गया, तो ये गलत है। जो इंडिपेंडेंट है इसका प्रकाशन मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया, मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया। मोतीलाल नेहरू जो है जवाहरलाल नेहरू के पिता हैं।
लीडर मदन मोहन मालवीय का प्रकाशन है, ठीक है। बॉम्बे क्रॉनिकल फिरोज शाह मेहता का प्रकाशन है, ये भी ठीक है। तो गलत कौन हो जाएगा? बी आपकी गलत हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ईसाई मिशनरियों को जो है भारत में धर्म प्रचार करने की अनुमति किस अधिनियम के माध्यम से मिला था? तो 1813 के अधिनियम के माध्यम से मिला था, 1813 के अधिनियम के माध्यम से मिला था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है 1897 में किया गया। कहाँ पर किया गया? कलकत्ता में किया गया। कहाँ पर किया गया? कलकत्ता में किया गया। किसके द्वारा किया गया? तो स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया, स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया है। सर्वप्रथम निम्न में से किसके द्वारा संविधान के निर्माण हेतु संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव किया गया था? सर्वप्रथम निम्न में से किसके द्वारा जो है संविधान के निर्माण हेतु संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव किया गया था? तो क्रिप्स मिशन के द्वारा किया गया था, क्रिप्स मिशन के द्वारा किया गया था। क्रिप्स मिशन भारत में कब आया था? तो 1942 में आया था, 1942 में आया था। क्रांतिकारी आंदोलन तो सामाजिक सच्चाइयाँ हैं, क्रांतिकारी आंदोलन तो सामाजिक सच्चाइयाँ हैं, इसके बिना समाज कभी भी प्रगति नहीं कर सकता है। उपरोक्त कथन किसका है? तो ये जो कथन है लाला लाजपत राय का है। ये कथन जो किसका है? लाला लाजपत राय का कथन है। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव सर्वप्रथम किस भारतीय द्वारा लड़ा गया? ये बहुत ही अच्छा सवाल है, कुछ लोग पहली बार देख रहे होंगे। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव सर्वप्रथम किस भारतीय द्वारा लड़ा गया? किसके द्वारा लड़ा गया सर्वप्रथम? तो WC Banerjee के द्वारा जो है पहली बार लड़ा गया था, लेकिन ये चुनाव हार गए थे, चुनाव हार गए थे। पहली बार जीता किसके द्वारा गया? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा जो है पहली बार जीता गया था चुनाव। किस पार्टी से जीता गया था? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। असहयोग आंदोलन के दौरान, असहयोग आंदोलन के दौरान जो है किसने पटना कॉलेज छोड़ा था जबकि उसकी परीक्षा में केवल 20 दिन बचे थे? असहयोग आंदोलन कब होता है? 1920 में। के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा में केवल 20 दिन बचा था? तो कौन छोड़ते हैं? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण, ये आपके BPSC का पूछा हुआ सवाल है। बिहार के छपरा जेल में नंगी हड़ताल का आयोजन किस राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान किया गया था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान किया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान किया गया था। किस लिए किया गया था? तो स्वदेशी वस्त्र के मांग के लिए किया गया था।
बिहार में 1937 में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडल द्वारा किसकी अध्यक्षता में जो है एक श्रम जांच समिति की नियुक्ति की गई? तो राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में जो है एक श्रम जांच समिति की नियुक्ति की गई थी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान वकालत छोड़ दिया था? किसने जो है असहयोग आंदोलन के दौरान जो है वकालत छोड़ दिया था? तो अनुग्रह नारायण सिंह ने छोड़ दिया था, मथुरा प्रसाद ने भी छोड़ा था, दीप नारायण सिंह ने भी छोड़ा था और श्री कृष्ण सिंह ने भी छोड़ा था। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। बिहार के किस मुगल प्रांतपति ने रोहतास को अपनी राजधानी बनाया था? बिहार के किस मुगल प्रांतपति ने जो है रोहतास को अपनी राजधानी बनाया था? तो मानसिंह ने अपनी राजधानी बनाया था रोहतास को। हुमायूं द्वारा पहली बार चुनार दुर्ग पर कब आक्रमण किया गया? हुमायूं द्वारा, हुमायूं कौन है? तो बाबर का बेटा है और अकबर का पिता है। हुमायूं द्वारा जो है पहली बार चुनार दुर्ग पर कब आक्रमण किया गया था? तो 1532 में किया गया था, 1532 में किया गया था। और इनके द्वारा जो हुमायूं के द्वारा जो है 4 महीने तक जो है जो चुनार दुर्ग है इसका घेरा डाले रहता है हुमायूं, और बाद में जो है हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर लेता है चुनार दुर्ग। सल्तनत काल में दीवान ए इस्तिहाक, सल्तनत काल में जो है दीवान ए इस्तिहाक नामक विभाग का संबंध किससे था? तो पेंशन विभाग कहाँ गया? पेंशन विभाग से इसका संबंध है, नहीं दिया गया, पेंशन विभाग से इसका संबंध है। तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ठीक है, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस शासक ने जो है जयदेव के गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नामक टीका लिखा था? तो राणा कुंभा ने लिखा था। निम्नलिखित में से किस शासक ने जो है जयदेव के गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नामक टीका लिखा था? तो राणा कुंभा ने लिखा था। विशिष्टाद्वैतवाद मत के संस्थापक कौन थे? तो रामानुज थे। कौन थे? रामानुज थे। साथ ही आपको याद रखना है कि अद्वैतवाद के संस्थापक कौन है? तो शंकराचार्य हैं, शंकराचार्य हैं। द्वैतवाद के संस्थापक कौन है? तो माधवाचार्य हैं। जबकि द्वैताद्वैतवाद के संस्थापक कौन है? तो निम्बार्क हैं, निम्बार्क हैं। ये चारों पॉइंट को लिख लीजिएगा।
दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण निम्न में से किसने किया था? जो दिल्ली का लाल किला है इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो शाहजहां के द्वारा किया गया था। लेकिन क्या पूछा गया है कि दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण, इसका मतलब कि शाहजहां के बाद हुआ होगा। तो दिल्ली के लाल किले में जो मोती मस्जिद है इसका निर्माण औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था, औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने प्रतिवर्ष रोम से भारत चली जाने वाली सोने की भारी मात्रा के लिए दुख प्रकट करता है? तो कौन दुख प्रकट करता है? तो प्लिनी आपके एक इतिहासकार है जो दुख प्रकट करता है। क्यों करता है? क्योंकि जो रोम से संपत्ति है, जो सोना है, वो भारत में आ रहा था रेशम कपड़ों के बदले में, रेशम कपड़े और भी वस्तुओं के बदले में। तो इसीलिए जो प्लिनी है ये दुख प्रकट करता है कि जो रोम का संपत्ति है वो भारत में जा रहा है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी कौशल जनपद को दो बराबर भागों में बांटती थी? बहुत ही अच्छा सवाल है। निम्नलिखित में से कौन सी जो नदी है कौशल जनपद को दो बराबर भागों में बांटती थी? तो सरयू नदी, जो सरयू नदी है कौशल जनपद को दो बराबर भागों में बांटती थी। इसमें आपको याद रखना है कि जो दक्षिण कौशल है, दक्षिण कौशल है इसकी राजधानी कहाँ पर थी? तो जो दक्षिण कौशल है इसकी राजधानी कुशावती है। कहाँ पर है? कुशावती है। जबकि जो उत्तरी कौशल है उसकी राजधानी कहाँ पर था? तो श्रावस्ती था। कहाँ पर था? श्रावस्ती था। इसे नोट कीजिएगा, पूछा जा सकता है आपसे। निम्नलिखित में से किसने लोथल का उत्खनन करवाया? जो लोथल है उसका उत्खनन किसके द्वारा करवाया गया था? तो एस.आर. राव के द्वारा करवाया गया था। एस.आर. राव के द्वारा करवाया गया था। लोथल कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है। ये आपके बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध है, डॉकयार्ड के लिए प्रसिद्ध है। भोगवा नदी किनारे स्थित था, भोगवा नदी किनारे स्थित था। साथ ही आपको याद रखना कि इसका उत्खनन कब किया गया था? तो 1955 से 63 के बीच में इसका उत्खनन किया गया था। आज़ादी के बाद जो है सबसे अधिक लोकेशन कहाँ पर मिलता है? तो गुजरात राज्य में सर्वाधिक लोकेशन मिलता है उत्खनन के बाद। नेक्स्ट है अज्ञेयवादी संदेहवादी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे संजय बेठलीपुत्र। संजय बेठलीपुत्र इसके संस्थापक थे। में गुप्त काल में महाबलाधिकृत अधिकारी किस विभाग से संबंधित था? तो इसका संबंध था सेना का सेनापति से, सेना का सेनापति से इसका संबंध था। उसके बाद आपका है न्यायाधीश। न्यायाधीश को क्या बोला जाता था? तो महादंडनायक बोला जाता था गुप्त काल में। राजकोष का अधिकारी क्या बोला जाता था? तो भांडागाराधिकृत बोला जाता था। भांडा यहाँ पर लिख देते हैं, भांडागाराधिकृत बोला जाता था, ठीक है। उसके बाद है पुलिस विभाग को क्या बोला जाता था? तो जो पुलिस विभाग है उसे दंडपासिक बोला जाता था, दंडपासिक बोला जाता था। निम्नलिखित में से कौन सी रचना जो है कालिदास की नहीं है? इसमें से किसकी जो रचना है कालिदास की नहीं है? तो देख लीजिए, इसमें जो है आपका काव्य दर्शन और देवी चंद्रगुप्तम, ये आपकी जो रचना है कालिदास का नहीं है। तो ये रचना किसका है? तो विशाख दत्त का। किसका है? काव्य दर्शन और देवी चंद्रगुप्तम जो है रचना विशाख दत्त का है, जबकि ऋतुसंहार और विक्रमोर्वशीयम ये जो रचना है कालिदास का है। किस प्राचीन स्तूप का नाम जो है धान कटक था? किस प्राचीन स्तूप का नाम जो है धान कटक था? तो अमरावती स्तूप का, अमरावती स्तूप का। कांची के कैलाश मंदिर एवं महाबलीपुरम के शोर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो किसके द्वारा करवाया गया था? नरसिंह वर्मन सेकेंड के द्वारा करवाया गया था। नरसिंह वर्मन सेकेंड के द्वारा करवाया गया था। दोबारा देखिएगा, कांची के कैलाश मंदिर एवं महाबलीपुरम के शोर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा करवाया गया था। जिस पर हम जो होता है जोड़ दे के पढ़ते हैं दो बार तो समझ जाइएगा कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस बौद्ध संगति में मतभेद के कारण जो है बौद्ध संघ स्थाविर एवं महासंघिक दो भागों में बट गया था? किस बौद्ध संगति में? तो द्वितीय बौद्ध संगति में। द्वितीय बौद्ध संगति में। द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो वैशाली में किया जाता है। कहाँ पर? वैशाली में किया जाता है। इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो साब कमीर करता है। कौन करता है? साब कमीर इसकी अध्यक्षता, या सबा कमीर भी बोला जाता है कहीं कहीं पर। तो इसकी अध्यक्षता कौन करता है? साब कमीर इसकी अध्यक्षता करता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और शासक इस समय कौन था? तो कालाशोक। कालाशोक इस समय आपके शासक था, ठीक है। अच्छा, प्रथम बौद्ध संगति कहाँ पर हुआ था? तो जो प्रथम बौद्ध संगति ये कहाँ पर होता है? तो प्रथम जो बौद्ध संगति है ये आपके होता है राजगिरी में। सेकंड वाला कहाँ पर होता है? वैशाली में। तीसरा पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में। चौथा कहाँ पर होता है? चौथा कुंडलवन में होता है। कहाँ पर होता है? कुंडलवन में होता है। इसे नोट कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से किस युग को जो है चारकोलिथिक युग के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से किस युग को जो है चारकोलिथिक युग के नाम से जाना जाता है? तो ताम्रपाषाण युग को चारकोलिथिक युग के नाम से जाना जाता है। ये BPSC का पूछा हुआ सवाल है, जो हिस्ट्री का अपना वीडियो अपलोड हुआ है शायद उसका पहला ही क्वेश्चन ही होगा। भारत का पहला ई बेस्ड इको पार्क का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो दिल्ली में किया जाएगा।
एक्स कोबरा बारियर 2022 बहुराष्ट्रीय वायु अभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया गया है, जिसमें भारतीय वायुसेना के तेजस लड़ाकू विमान ने भाग लिया है? तो इसका आयोजन यूके में किया गया है। कहाँ पर? यूके में किया गया है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी लोकतंत्र सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को 46वां स्थान दिया गया है। हाल ही में अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अनप्रभावित क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय साइट घोषित किया गया है। यह किस राज्य में स्थित है? तो हरियाणा राज्य में स्थित है। कहाँ पर? हरियाणा राज्य में स्थित है। हाल ही में भारत ने किस संगठन के साथ जो है डिजिटल कार्य योजना 2022 को मंजूरी दी है? तो किसके साथ मंजूरी दी है? हाल ही में भारत ने जो है किस संगठन के साथ डिजिटल कार्य योजना 2022 को मंजूरी दी है? तो आसियान के साथ में। आसियान में कितने कंट्री हैं? आसियान में 10 कंट्री हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही है? पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता, बिल्कुल ठीक है। राफेल नडाल का जो है 21वां खिताब था, जो राफेल नडाल हैं उनका 21वां खिताब था, ठीक है। महिला एकल के खिताब इसलिए बाल्टी ने जीता, ये ठीक है। इसलिए बाल्टी का संबंध ऑस्ट्रेलिया से और इनके द्वारा संन्यास भी ले लिया गया है। तो तीनों कथन ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर खोला गया है? तो गुरुग्राम में खोला गया है। कहाँ पर खोला गया है? हरियाणा के गुरुग्राम में खोला गया है। Badminton world federation under 19 girls single में विश्व में नंबर 1 बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? उनका नाम क्या है? तो तस्नीम मीर है। तस्नीम मीर है। इसे दोबारा पढ़िए क्योंकि ये नया क्वेश्चन है। Badminton world federation under 19 girls single में विश्व में नंबर 1 बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो तस्नीम मीर बनी है। भावना पटेल का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध टेबल टेनिस से। इनका संबंध टेबल टेनिस से है। और आपको याद रखना जो भावना पटेल हैं, याद रखिएगा कि टोक्यो पैरा ओलंपिक में इनके द्वारा जो है कौन सा पदक जीता गया था? तो रजत पदक जीता गया था भावना पटेल के द्वारा। इनका संबंध गुजरात राज्य से है। निम्नलिखित में से किस पत्रकार को जो है, किस पत्रकार को जर्नलिस्ट ऑफ the year 2021 का खिताब दिया गया है? जर्नलिस्ट ऑफ the year 2021 का खिताब किसे दिया गया है? तो दानिश सिद्दीकी को दिया गया है। दानिश सिद्दीकी को दिया गया है। अफगानिस्तान में रिपोर्टिंग करते के जो अफगानिस्तान में जब रिपोर्टिंग कर रहे थे तो उसी दौरान इनकी हत्या कर दी गई थी, ठीक है, दानिश सिद्दीकी जी का। वर्ष 2022 में शंघाई सहयोग संगठन की 22वीं बैठक का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? उज्बेकिस्तान में किया जाएगा। उज्बेकिस्तान में किया जाएगा।
31वां बिहारी पुरस्कार हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? तो 31वां बिहारी पुरस्कार हाल ही में जो है मधु काकरिया को प्रदान किया गया है। मधु काकरिया को प्रदान किया गया है। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2021 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देख लीजिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, तो बिल्कुल ठीक है। इसमें भारत को 27वां स्थान मिला है, ये भी ठीक है। इसमें पहला स्थान फिनलैंड को दिया गया है, तो ये गलत है। पहला स्थान किसे दिया गया है? स्वीडन को दिया गया है। पहला स्थान स्वीडन को दिया गया है। तो 1 और 2 केवल आपका ठीक है, तो 1 और 2 इसका आंसर हो जाएगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फरवरी 2022 में निधन हुए भारत की पार्श्व गायिका। पार्श्व गायिका क्या होता है? तो पर्दे के पीछे गाना, गाना कोई और गाएगा और उसमें जो भी एक्टिंग होता है कोई और करेगा, उसे क्या बोला जाता है? पार्श्व गायिका बोला जाता है। तो पार्श्व गायिका लता मंगेशकर को किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? तो 2021 में जो है, जो लता मंगेशकर हैं इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इनका हाल ही में निधन हो गया है। निम्नलिखित में से किस देश के मध्य नवंबर 2021 में दोस्ती नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है? आप सभी लोग इसके बारे में सोचिए। दोस्ती नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन जो है किसके किसके बीच में किया गया होगा? ऑप्शन देखिए और समझिए क्या हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारत, मालदीव और श्रीलंका। भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच में जो है दोस्ती नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया था। भारत में प्रसारण सामग्री शिकायत परिषद की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये चारों जो पॉइंट है एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। भारत में प्रसारण सामग्री शिकायत परिषद की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो कौन बनी है? गीता मित्तल बनी है। गीता मित्तल बनी है। धृति बनर्जी के बारे में याद रखिएगा कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला अध्यक्ष हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला अध्यक्ष हैं। जो अलका मित्तल हैं इनके बारे में याद रखिएगा कि ONGC की पहली महिला अध्यक्ष हैं। ONGC की पहली महिला अध्यक्ष हैं। और आयशा अजीज़ के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे कि भारत की सबसे युवा महिला पायलट हैं। भारत की सबसे युवा महिला पायलट हैं। इनका संबंध जम्मू कश्मीर से है। भारत में पहली बार जो है ओशियंस 2022 सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? चेन्नई शहर में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? चेन्नई शहर में किया गया है। बिहार सरकार द्वारा किस तिथि को जो है शहीद दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? इसे आप कॉपी में छाप कर रख लीजिए, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा BPSC के एग्जाम में। बिहार सरकार द्वारा जो है किस तिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? तो 15 फरवरी को।
फिर से बोलते हैं, बिहार सरकार द्वारा किस तिथि को जो है शहीद दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? तो 15 फरवरी को मनाने की घोषणा की गई है। किस देश में जो है 50,000 मीट्रिक टन गेहूं के वितरण हेतु भारत ने विश्व खाद्य कार्यक्रम के साथ में समझौता किया है? किस देश में 50,000 मीट्रिक टन गेहूं के वितरण हेतु जो है भारत ने विश्व खाद्य कार्यक्रम के साथ समझौता किया है? तो इसमें आपको याद रखना है अफगानिस्तान में भारत ने जो है 50,000 मीट्रिक टन गेहूं का वितरण किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो गेहूं गया था पाकिस्तान के रास्ते गया था, पाकिस्तान के रास्ते गेहूं गया था। इसमें भारत को डर भी था कि कुछ पाकिस्तान गेहूं को जो है, पाकिस्तान क्या करता है ना, जब भारत से कोई सामान जाता है अगर अफगानिस्तान के लिए, अगर मान लीजिए 100 ट्रक गया ना, तो क्या करेगा, कोई 5 ट्रक जो है अपने रख लेगा, वहाँ भेजेगा ही नहीं अफगानिस्तान में। तो इसलिए भारत जो किसके साथ समझौता किया, विश्व खाद्य कार्यक्रम के साथ में समझौता किया कि जो अगर भारत 50,000 मीट्रिक टन अगर गेहूँ भेजा है तो सारे के सारे कहाँ पहुँच जाए, अफगानिस्तान में पहुँच जाए। और अफगानिस्तान में किसका शासन है? तो तालिबान का शासन है। हाइड्रोजन ऊर्जा पर जो है पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो नई दिल्ली में किया गया। कहाँ पर? नई दिल्ली में किया गया है। दिसंबर 2021 में बंगाल की खाड़ी में चक्रवात जिसका नाम क्या है, जवाद, का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया है? तो जो जवाद चक्रवात है इसका नामकरण सऊदी अरब के द्वारा किया गया है। जवाद का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ उदार होता है। और इससे कौन कौन सा भारत का राज्य प्रभावित हुआ था? तो उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल प्रभावित हुआ था। हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन बने? अरुण कुमार मिश्रा, अरुण कुमार मिश्रा बने हैं। उसके बाद याद रखिएगा यशवर्धन कुमार सिन्हा, यशवर्धन कुमार सिन्हा जो है मुख्य सूचना आयुक्त हैं। सुरेश एन पटेल केंद्रीय सतर्कता आयोग के अध्यक्ष हैं। अनंत नागेश्वरन ये क्या है? तो मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं, भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। हाल ही में हुए टेस्ट क्रिकेट में एक ही पारी में भारत के खिलाफ सभी 10 विकेट लेने वाले दुनिया के तीसरे गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो एजाज पटेल बन गए हैं। जो एजाज पटेल हैं इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध न्यूजीलैंड से है, इनका संबंध न्यूजीलैंड से है। साथ ही आपको याद रखना है कि पूर्व में जो है इंग्लैंड के जिम लेकर इनके द्वारा 10 विकेट लिया गया था और भारत के अनिल कुंबले के द्वारा जो है 10 विकेट लिया गया था।
संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया है? तो आप सभी को पता भी है क्योंकि बार बार लगातार न्यूज़ में सुन रहे होंगे आप लोग। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस वर्ष को जो है अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया है? 2023 को, 2023 को, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये अच्छा सवाल है, इसे आप लोग सोचिए और इसके 7 पॉइंट है, सातों पॉइंट को लिख लीजिएगा। केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार पीएम गति शक्ति के अंतर्गत आर्थिक विकास के 7 इंजनों में एक इंजन नहीं है। तो 7 इंजन कौन कौन है? पहला लिखिएगा सड़क, पहला लिखिए सड़क, दूसरा है रेल मार्ग, तीसरा है हवाई मार्ग, चौथा है विमानपत्तन, पांचवा है माल परिवहन, सातवां है जल मार्ग, छठा जल मार्ग और सातवां क्या है? लॉजिस्टिक्स अवसंरचना है, लॉजिस्टिक्स अवसंरचना है। तो 7 पॉइंट को आपको ध्यान रखना है पीएम गति शक्ति के अंतर्गत में। तो इसमें कौन नहीं है? तो संचार नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि बंदरगाह, सड़क और रेलवे है, संचार नहीं है। अगस्त 2022 मौद्रिक नीति समिति MPC के निर्णय के अनुसार रेपो दर क्या है? रेपो दर कितना रखा गया है? तो 5.4% रखा गया है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट क्या होता है और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। बजट 2022-23 में जल जीवन मिशन के लिए कुल कितनी राशि आवंटित की गई है? तो कुल आपके जो है 60,000 करोड़ रुपया आवंटित किया गया है। 60,000 करोड़ रुपया जो है जल जीवन मिशन के लिए आवंटित किया गया है बजट 2022-23 में। किस हिंदी लेखिका को उनके उपन्यास रेत समाधि टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया, जिसे डेजी रॉकबेल ने ट्रांसलेट किया है? तो इसमें आपको याद रखना है कि गीतांजलि श्री, जो गीतांजलि श्री हैं ये हिंदी के लेखिका हैं। इनके उपन्यास रेत समाधि के लिए इनको जो है अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर के प्रगति मैदान, आपको पता चलेगा कि प्रगति मैदान कहाँ पर है, नई दिल्ली में है। तो प्रगति मैदान में 27 मई को देश के सबसे बड़े ड्रोन महोत्सव भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है? नई दिल्ली में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। DRDO द्वारा, अच्छा प्रश्न है, DRDO द्वारा अप्रैल 2022 में हेलिना का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, यह क्या है? हेलिना क्या है? तो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। क्या है? एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। यह नाग का हेलीकॉप्टर वर्जन है, नाग का हेलीकॉप्टर वर्जन है। ठीक है, याद रखिएगा, नाग का क्या है? हेलीकॉप्टर वर्जन है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए कूट से निम्नलिखित पहाड़ी को दक्षिण से उत्तर की ओर, ध्यान रखिएगा, दक्षिण से उत्तर की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर व्यवस्थित करना है, तो व्यवस्थित कर लीजिए। इसमें सबसे उत्तर कौन है? तो पीर पंजाल है। तो सबसे पहले देखिए पीर पंजाल सबसे लास्ट में आना चाहिए, किसमें है? तो बी में है। तो इसका एक ही से आंसर निकल गया कि बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे दक्षिण में क्या होगा? तो सबसे दक्षिण में होगा सतमाला पहाड़ी। सतमाला पहाड़ी ये कहाँ पर स्थित है? तो जो सतमाला पहाड़ी है महाराष्ट्र में स्थित है। उसके बाद है कैमूर पहाड़ी, इसका मध्य प्रदेश से लेके जो है बिहार तक विस्तार है। उसके बाद है त्रिशूल पर्वत, जो त्रिशूल पर्वत है ये उत्तराखंड में स्थित है। और पीर पंजाल श्रेणी जो है जम्मू कश्मीर से हिमाचल प्रदेश तक जो है पीर पंजाल श्रेणी का विस्तार है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही नहीं? इसमें से कौन सा कथन आपके सही नहीं है? तो देख लीजिए, भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल है, तो सही बात है। कितना लिंगानुपात है? 1084 है। 1000 पुरुष पर 1084 महिलाएं हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला राज्य कौन है? मेघालय है। तो ये भी कथन ठीक है। कितना वृद्धि दर था? तो 27.9% था। न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य कौन है? बिहार है। तो ये भी ठीक है। कितना साक्षरता है बिहार में? तो 61.8% है, 61.8% है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है? अरुणाचल प्रदेश है, सही बात है। कितना है? तो प्रति वर्ग किलोमीटर 17 व्यक्ति हैं। और सबसे अधिक जो आपके जनसंख्या घनत्व किसका है? तो बिहार का है। किसका है? बिहार का सबसे अधिक आपके जनसंख्या घनत्व है। तो इसके सारे कथन आपके सही है, इसमें से कोई भी कथन आपके गलत नहीं है। तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। श्रीशैलम परियोजना का संबंध किस नदी पर है? श्रीशैलम प्रोजेक्ट का संबंध जो है किस नदी से है? तो इसका संबंध कृष्णा नदी से है। जो श्रीशैलम प्रोजेक्ट है इससे कौन सा राज्य को लाभ मिलेगा? तो इससे आंध्र प्रदेश, इससे जो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को लाभ मिलेगा। इससे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य को लाभ मिलेगा। लेटेराइट मिट्टी के संबंध में आपके सही के बारे में बताना है। लेटेराइट मिट्टी के बारे में कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए, इसका विस्तार पंजाब के क्षेत्र में हुआ है, ये गलत है। इस मिट्टी में लोहा एल्युमिनियम की मात्रा अधिक की मात्रा कम होती है, गलत बात है, इसमें अधिक होती है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। इसमें चावल गेहूं की कृषि की जाती है, तो ये भी गलत हो जाएगा। इसका विकास उच्च तापमान एवं भारी वर्षा क्षेत्र में होता है, तो डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। और इसमें किस फसल का उत्पादन किया जाता है, तो चाय, रबड़, कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। और इस मिट्टी में आपको बता चुके हैं लोहा और एल्युमिनियम की मात्रा ज़्यादा होता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन आपके असत्य है, इसमें से कौन सा कथन आपके गलत है, तो देख लीजिए कौन सा कथन आपके गलत है। जस्ता उत्पादन में राजस्थान का लगभग एकाधिकार है, तो ठीक है। भारत में चांदी का सर्वाधिक उत्पादक राज्य जो है राजस्थान है, ये भी ठीक है। खेतरी खान। टीन उत्पादन में प्रथम स्थान छत्तीसगढ़ का है, तो ये भी ठीक है। उड़ीसा देश में जो है सर्वाधिक बॉक्साइट का उत्पादक राज्य है, तो ये भी ठीक है। तो इसके सारे कथन आपके ठीक है, इसमें से कोई भी आपके गलत नहीं है, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। उपरोक्त में से कोई भी कथन आपके गलत नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न शहरों को पश्चिम से पूरब के क्रम में सजाना है। निम्न शहर को जो है पश्चिम से पूरब की ओर सजाना है, सजा लीजिए। पश्चिम से पूरब, तो सबसे पहले देखिए सबसे पूरब में कौन सा शहर है, तो कोलकाता जो है सबसे पूरब में, कोलकाता जो है सबसे पूरब में है, तो सबसे लास्ट में आएगा कोलकाता। तो 3 देखिए किसमें है, तो सी में 3 है सबसे लास्ट में, इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका आंसर ही आपका सी हो जाएगा। तो देख लीजिए सबसे आगे कौन होगा, नागपुर होगा, सबसे आगे नागपुर होगा, मतलब कि सबसे पश्चिम में नागपुर होगा। उसके बाद भोपाल होगा, भोपाल के बाद आपके झांसी होगा और झांसी के बाद आपके कोलकाता होगा। तो सी इसका राइट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है। तो देख लीजिए किसका संबंध आपके प्रशांत महासागर से नहीं है। तो एक बार देखिए, यहाँ रुक जाइए आप, ये एशिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो जो कनारी जलधारा है ये कहाँ पर बहती है, ये आपके बहती है अफ्रीका के यहाँ पर पश्चिमी तट पर, ठीक है। और कैसी जलधारा है, तो ठंडी जलधारा है। ये क्या हो गया, अटलांटिक महासागर हो गया। उसके बाद है क्यूरोसियो जलधारा, ये आपके याद रखिएगा ये गर्म जलधारा है जो जापान के पास में बहती है प्रशांत महासागर में। कैलिफोर्निया की जलधारा यहाँ पर ये कैलिफोर्निया है, ये आपके ठंडी जलधारा है, प्रशांत महासागर में बहती है। उसके बाद है हम्बोल्ट जलधारा, यहाँ पर बहती है, ये कैसी जलधारा है, तो ठंडी जलधारा है, ठंडी जलधारा है, ठीक है। कनारी, हम्बोल्ट, कैलिफोर्निया ये ठंडी जलधारा है, जबकि क्यूरोसियो आपकी गर्म जलधारा है, ठीक है, गर्म जलधारा है। और क्यूरोसियो, हम्बोल्ट, कैलिफोर्निया प्रशांत महासागर में, जबकि कनारी जो है प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, अटलांटिक महासागर में स्थित है। नेक्स्ट है पिट्टी द्वीप, जहां मनुष्य का आवास नहीं है, वहां पर एक पक्षी अभ्यारण्य है। भारत में यह किस जगह पर स्थित है, तो भारत में यह जो है लक्षद्वीप में स्थित है। कहाँ पर, लक्षद्वीप में स्थित है। अंडमान निकोबार तो इधर है, ठीक है, लक्षद्वीप में स्थित है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किस देश या किन देशों की सीमा आर्कटिक महासागर से नहीं मिलती है? तो इसमें ये आपके यूरोप हो गया, ठीक है, यूरोप है, और इधर आपके नॉर्वे हो जाएगा, नॉर्वे इधर है, नॉर्वे के बगल में आपके स्वीडन, इधर फिनलैंड, ठीक है। तो आर्कटिक महासागर से नहीं लगती है, तो नॉर्वे की सीमा आपके लगता है, इस साइड आपके रसिया हो जाएगा, तो इसका भी सीमा लगता है। आइसलैंड आपको याद है अटलांटिक महासागर में स्थित है, इधर आपके ग्रीनलैंड है। उसके बाद है फ्रांस, फ्रांस कहाँ पर स्थित है? फ्रांस यहाँ पर स्थित है, तो इसका मतलब क्या है कि ये आपके आर्कटिक महासागर से इसकी सीमा नहीं लगता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। महासागरों और समुद्रों में ज्वार भाटा उत्पन्न होने के कारणों में निम्नलिखित में से कौन आपके नहीं है? तो जो ज्वार भाटा उत्पन्न होता है चंद्रमा के आकर्षण बल के कारण, पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल के कारण और सूर्य का आकर्षण बल के कारण होता है। तो इसमें जो डी है, पृथ्वी का अभिकेंद्रीय बल नहीं होता है कि अपकेंद्रीय बल होता है, ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ज्वार किसे बोला जाता है? जो आपके समुद्र का लहर तट की ओर आता है उसे ज्वार बोला जाता है, जो वापस लौटता है उसे भाटा बोला जाता है। उसके बाद मैथ का सवाल है, इसे आप लोग सोल्व कर लीजिएगा, इसका आंसर बता देते हैं। बी 182 का ए, 182 बोल रहे हैं, 82, 83, 83 का ए, 84, 84 का सी, 85, 85 का सी, 86 सी, 87 ए, 88 ए, 89 डी, 90 डी, 91। देखिए, निम्नलिखित में से ऐसे सामग्री का चयन करें जो जल में पूरी तरीके से क्या है, घुलनशील है। तो जल में पूरी तरीके से घुलनशील कौन है? तो फिटकरी जो है जल में पूरी तरीके से घुलनशील है और जल को साफ भी करता है फिटकरी। निम्नलिखित में से किस द्रव्य में लोहे के कील रखे जाने पर वह जो है अपनी चमक को खो देता है और सुस्त दिखाई देने लगता है? तो अपनी चमक को खो देगा लोहा, किसमें खो देगा? सरसों तेल में नहीं खोएगा, मिट्टी तेल में नहीं खोएगा, नारियल तेल में नहीं खोएगा, क्योंकि इससे अभिक्रिया नहीं करता है। जबकि शीत पेयजल से जो है लोहा अभिक्रिया कर लेता है और अपना चमक को खो देता है। सिंथेटिक फाइबर को कहा जाता है, सिंथेटिक फाइबर को क्या बोला जाता है? मानव निर्मित फाइबर बोला जाता है, मानव निर्मित फाइबर बोला जाता है। निम्नलिखित में से वायु में सर्वाधिक प्रतिशत वाले गैस है, तो वायु में सबसे अधिक क्या है? नाइट्रोजन है। क्या है? नाइट्रोजन सबसे अधिक है, कितना परसेंट है? तो 78.08% है। नाइट्रोजन के बाद ऑक्सीजन है, कितना परसेंट है? तो 20.95% है। ऑक्सीजन के बाद क्या है? तो आर्गन है।
आर्गन कितना परसेंट है? तो 0.93% है। आर्गन के बाद क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है, ये कितना परसेंट है? तो 0.036% है। अम्ल और क्षार महत्वपूर्ण है क्योंकि, अम्ल और क्षार महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि उद्योग में इसका इस्तेमाल होता है, मानव स्वास्थ्य पर उनके प्रभाव पड़ता है, किसानों की फसल पर उनका प्रभाव पड़ता है, लवण बनाने के लिए उदासीनीकरण में उनका प्रयोग किया जाता है। तो सारे कथन ठीक है, तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। साबुन से धोने पर कपड़े पर हल्दी का दाग लाल हो जाता है, कारण क्या है? साबुन से धोने पर जो है कपड़े का हल्दी का जो, अगर हल्दी का रंग आपके कपड़े पर लग गया, आप साबुन से उसे धो दीजिएगा तो वो लाल क्यों हो जाता है? क्योंकि साबुन का घोल जो होता है क्या होता है? क्षारीय होता है। उसके बाद है कि हल्दी में प्राकृतिक संकेतक होता है, इसीलिए। तो 1 और 3 आपका ठीक हो जाएगा। तो इसमें 1 और 3 ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि साबुन का घोल अम्लीय होता है, ये नहीं होता है। हल्दी में लिटमस होता है, ये भी नहीं होता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, आपको याद होगा कि जो लिटमस होता है ये कैसा होता है? नीला होता है। अगर इस पर अम्ल डाल दीजिएगा तो क्या हो जाएगा? लाल हो जाएगा। अम्ल डाल दीजिएगा तो क्या हो जाएगा? लाल हो जाएगा। अगर क्षार डालिएगा तो क्या हो जाएगा? ब्लू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्लू हो जाएगा। इसे नोट कर लीजिएगा। रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। इसमें से देखिए रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है कि कोई नया पदार्थ बनना, क्या होता है? कोई नया पदार्थ बनना को बोलेंगे रासायनिक परिवर्तन। तो किसमें नया पदार्थ बन रहा है? बादलों का बनना नया पदार्थ बनता है? नहीं। उसके बाद है कि पानी में सोडियम के गिरना, इसमें नया पदार्थ बन जाएगा, तो बी तो ठीक है। नमक को पानी में घोलना, इससे भी नया पदार्थ नहीं बनेगा। बिजली के प्रकाश की चमक, इससे भी नहीं बनेगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑक्सीजन हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। सभी जीव सांस लेते समय इसे अंदर लेते हैं। धातु, अधातु, उपधातु, दुर्लभ धातु। तो इसमें आपको याद रखना है अधातु लेते हैं, ठीक है, अधातु। सभी जीवित प्राणियों द्वारा जो है सांस लेने में प्रयुक्त ऑक्सीजन क्या है? एक अधातु है, नन मेटल है। क्या है? ऑक्सीजन क्या है? एक नन मेटल है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मिट्टी के तेल में किस धातु का भंडारण होता है? तो मिट्टी के तेल में जो है सोडियम और पोटेशियम का भंडारण किया जाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें प्रोटॉन की संख्या समान होती है? तो प्रोटॉन की संख्या जो है आइसोटोप में समान होती है, आइसोटोप में आपकी समान होती है। निम्नलिखित परमाणु मॉडलों को उनके कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। सबसे पहले कौन सा मॉडल आता है? तो सबसे पहले जो है इसमें थॉमसन के परमाणु मॉडल आता है। ये कब आता है? तो 1897 में आता है। उसके बाद रदरफोर्ड परमाणु मॉडल आता है, ये कब आता है? तो 1911 में आता है। बोर परमाणु मॉडल कब आता है? तो 1913 में आता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2 1 3, 2 1 3, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोशिकाओं में गैसीय विनिमय किसके द्वारा होता है? कोशिकाओं में जो है गैसीय विनिमय किसके द्वारा होता है? तो विसरण के द्वारा होता है, डिफ्यूजन के द्वारा होता है। समसूत्री विभाजन के बाद बनने वाली संतति कोशिकाएं की संख्या होती है तो 2 होती है। कितनी होती है? 2 होती है। दूषित जल के कारण होता है हैजा और अंतर्ज्वार, इसे क्या बोला जाता है? इसे टाइफाइड बोला जाता है अंतर्ज्वार को। तो दूषित पानी पीने से जो है हैजा और टाइफाइड होता है। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। सब्जी और फल अच्छे स्रोत हैं, किसके अच्छे स्रोत हैं? विटामिन और खनिज पदार्थ के, विटामिन और खनिज पदार्थ के। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। ओजोन छिद्र का अर्थ क्या होता है? ओजोन छिद्र का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है ओजोन की सांद्रता में कमी। क्या होता है? ओजोन की सांद्रता में कमी। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जो है प्राथमिक ईंधन है? इसमें से कौन जो है प्राथमिक ईंधन है? तो जो प्राकृतिक गैस है यह प्राथमिक ईंधन है। कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है क्योंकि यह क्या है? जो कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रीन गैस बोला जाता है, ग्रीन हाउस गैस बोला जाता है, इसके पीछे रीजन क्या है कि सूरज के प्रकाश के लिए जो है ये तो पारदर्शी होता है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है सूरज के प्रकाश के लिए तो पारदर्शी है, लेकिन क्या करता है, हीट को जो है अपने में ट्रैप कर लेता है, हीट को जो है अपने अंदर फंसा लेता है। उस कारण क्या होता है, पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगता है, उसे क्या बोलेंगे? ग्रीन हाउस गैस बोला जाता है। ठीक है, तो सूरज के प्रकाश के लिए पारदर्शी लेकिन गर्मी को फंसाता है कौन? कार्बन डाइऑक्साइड, उसके कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगता है। नेक्स्ट है कि शरीर में कौन सा हार्मोन स्राव पुरुषों में मूछ और दाढ़ी के विकास के लिए उत्तरदायी है? तो टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जीव विखंडन विधि द्वारा प्रजनन करता है? इसमें से कौन सा जो जीव है विखंडन विधि के द्वारा जो है प्रजनन करता है? तो स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा जो है विखंडन विधि के द्वारा अपना प्रजनन करता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। समतल दर्पण में हमारे चेहरे की छवि बनती है। समतल दर्पण में हमारे चेहरे की छवि जो है आभासी बनती है। कैसी बनती है? आभासी। समतल दर्पण में हमारे जो चेहरे की छवि होता है आभासी एवं चेहरे के आकार के समान बनता है, आभासी एवं चेहरे के आकार के समान बनता है।
नेक्स्ट है, वस्तु से प्रकाश के गुजरने की घटना कहलाती है, तो क्या कहलाती है? रिफ्लेक्शन कहलाती है, अपवर्तन कहलाती है। अपवर्तन के कारण ही स्विमिंग पूल का पुल जो है उथला दिखाई देता है। साथ ही इंद्रधनुष का निर्माण भी होता है वो रिफ्लेक्शन के कारण ही होता है। जो फ्यूज के तार होता है उसमें उच्च प्रतिरोध होता है, फ्यूज के तार में जो है उच्च प्रतिरोध होता है। त्वरण एक्सेलरेशन की इकाई क्या है? तो इसकी इकाई है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1 किलो बाट घंटा बराबर होता है, तो कितना होता है 1 किलो बाट घंटा बराबर? तो 1000 हो जाएगा 1 किलो बाट बराबर, और उसके बाद घंटा वाला तो 60 गुना 60 जूल, इसे आप तोड़ दीजिए तो 1000 गुना 3600, ठीक है। और इसका आपको लाना है पॉइंट में, तो 3.6 गुना 10 पर पावर 6 जूल हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो इसमें से ऑप्शन दिया है नहीं दिया है, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर नोट कीजिएगा कि एक बाट में कितना अर्घ होता है, तो एक बाट में जो है 10 पर पावर 7 अर्घ सेकेंड होता है, 7 अर्घ सेकेंड होता है। एक अश्वशक्ति बराबर 746 बाट होता है और 1 किलो बाट बराबर कितना होता है? 1 किलो बाट बराबर 1.34 अश्वशक्ति होता है, मतलब HP होता है, ठीक है। 1 किलो बाट बराबर 1.34 अश्वशक्ति HP होता है। निम्नलिखित में से कौन सी आवृत्ति एक समान मनुष्य द्वारा सुनी जा सकती है? तो एक समान जो मनुष्य है 10 पर पावर 4 हॉर्स आवृत्ति को सुन सकता है, जबकि इसमें आपको याद रखना है कि 20 हॉर्स नहीं हार्ट्स होगा, ठीक है, 20 हार्ट्स, 20 हार्ट्स से 20 के हार्ट्स तक जो है मनुष्य आवाज़ को सुन सकता है। और 20 हार्ट्स से अगर कम रहेगा तो उसे क्या बोला जाएगा? इंफ्रासोनिक बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? इंफ्रासोनिक बोला जाएगा। और 20 के हार्ट्स से अगर अधिक होगा तो उसे अल्ट्रासोनिक बोला जाएगा। उसे क्या बोला जाएगा? अल्ट्रासोनिक बोला जाएगा। नोट कर लीजिएगा, पूछा जाएगा एग्जाम। नेक्स्ट है, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक गायब हो जाता है तो निम्न में से कौन सा आपके सही है? तो वस्तु का क्या भार होगा? शून्य हो जाएगा। अगर गुरुत्वाकर्षण गायब हो जाएगा तो जो वस्तु है उसका भार जो है शून्य हो जाएगा। जैसे कि चांद पर आपको पता है कि जब जाता है कोई भी अंतरिक्ष यात्री तो क्या हो जाता है, वो उड़ने लगता है, मतलब कि उसका भार बहुत ही कम हो जाता है, बहुत ही कम वो आपके पृथ्वी जो चांद का सतह है वहाँ पर अस्थिर खड़ा हो पाता है, ठीक है। पादप कोशिकाओं की कोशिका भित्ति मुख्य रूप से बनी होती है तो सेलुलोज की बनी होती है। किसकी? सेलुलोज की बनी होती है। मनुष्य में 2 बार बढ़ने वाले दांत की संख्या कितना है? तो 20 है। भोजन का रासायनिक पाचन शुरू होता है तो कहाँ से शुरू होता है? मुंह से शुरू होता है। कहाँ से शुरू होता है? मुंह से शुरू होता है। मुंह में जो है इमाइलेज नामक एंजाइम निकलता है। इमाइलेज नामक एंजाइम का स्राव कहाँ पर होता है? तो मुंह में होता है, ठीक है।
नेक्स्ट है भारत एक है, क्या है? भारत एक राज्यों का संघ है। अनुच्छेद 1 में लिखा गया है भारत क्या है? राज्यों का संघ है। भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान में है। किस अनुच्छेद के तहत जो है संसद को नागरिकता संबंधी कानून बनाने का अधिकार है? अनुच्छेद 11 के तहत। अनुच्छेद 11 के तहत राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को चुनाव प्रचार के लिए कितना समय मिलता है? तो 2 सप्ताह समय मिलता है। भारत के नए राष्ट्रपति कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू है। नेक्स्ट है पंचायती राज व्यवस्था के कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो अनुच्छेद 243 जी के तहत दिया गया है। अनुच्छेद 243 जी के तहत दिया गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो पंचायती राज का अनुच्छेद है इसे आप सभी लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पंचायती राज का अनुच्छेद को आप सभी लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसमें जो पंचायत का है और जो नगर निगम का है उन दोनों को पढ़िएगा, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार किस एक्ट के तहत जो है कुछ अपवाद के साथ समाप्त कर दिया? तो 1813 के एक्ट के माध्यम से, 1813 के एक्ट के माध्यम से जो है अब जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी केवल चाय और चीन पर उसका एकाधिकार रहा था। पंचायती राज व्यवस्था को किस समिति के अनुशंसा पर जो है संवैधानिक अधिकार प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है एल.एम. सिंघवी समिति के अनुशंसा पर। एल.एम. सिंघवी समिति के अनुशंसा पर, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संसद की गणपूर्ति के लिए कुल सदस्य का कितना भाग होना चाहिए? तो 1/10 भाग होना चाहिए। लोकसभा में 55, राज्यसभा में 25 होना चाहिए। सदन चलने के लिए न्यूनतम सदस्य संख्या। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? सामुदायिक विकास कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है ग्रामीण विकास स्तर को बेहतर करना, सॉरी ग्रामीण जीवन स्तर को बेहतर करना। क्या है? ग्रामीण जीवन स्तर को बेहतर करना। और जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम है ये कब प्रारंभ किया गया था? 1952 में प्रारंभ किया गया था और इसका उद्देश्य था कि ग्रामीण जीवन का जो स्तर है उसे बेहतर किया जाए। बिहार के किस विधानसभा के लिए नवंबर 2020 में चुनाव संपन्न हुआ? बिहार के किस विधानसभा के लिए नवंबर 2020 में चुनाव संपन्न हुआ? तो 17वीं विधानसभा के लिए चुनाव संपन्न हुआ। चुनाव कितने चरणों में हुआ था? तो चुनाव के 11 चरण में संपन्न हुआ था। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि बिहार के कौन से पार्टी को कितना सीट है। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में इसके बारे में लिखिएगा। नेक्स्ट है तृणमूल कांग्रेस पार्टी को कौन सी, तृणमूल कांग्रेस पार्टी कौन सी पार्टी है? जो तृणमूल कांग्रेस पार्टी है क्या है? ये आपके राष्ट्रीय पार्टी है। राष्ट्रीय पार्टी वर्तमान में कितना है? तो 8 पार्टी आपके राष्ट्रीय पार्टी है। 8वां राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा किसे दिया गया है? नेशनल पीपुल्स पार्टी को दिया गया है। कब दिया गया है? 2013 में दिया गया है। पहला राष्ट्रीय पार्टी कौन है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। स्थापना 1885 में। बीजेपी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा कब दिया गया? 1980 में दिया गया था। 1980 में दिया गया था।
भारतीय संविधान में शामिल 12वीं अनुसूची निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो 12वीं अनुसूची है नगर निगम से इसका संबंध है। नगर निगम जो है कितने मुद्दे पर काम कर सकता है? तो 18 विषय पर काम कर सकता है, जबकि जो पंचायत है 29 विषय पर काम कर सकता है। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है? ये बहुत ही अच्छा सवाल है और नया सवाल भी है। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जो है दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है? तो कहाँ पर है? सिक्किम और मणिपुर में। सिक्किम और मणिपुर में जो है दो स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निर्वाचन आयोग निम्न में से किसका चुनाव संपन्न कराता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, राज्य विधान परिषद का। तो सारे कथन आपके ठीक हैं, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। वर्तमान में अखिल भारतीय सेवाएं हैं, IAS है, IPS है, भारतीय वन सेवा है, विदेश सेवा नहीं है, तो क्या हो जाएगा? एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित को सम्मिलित करना है तो सम्मिलित कर लीजिए। जो पलामू है यहाँ पर क्या है? तो मैग्नीज जो बहुत लो क्वालिटी का है। हजारीबाग में क्या मिलता है? तो हजारीबाग झारखंड में बॉक्साइड मिलता है। खेतरी खान तांबा राजस्थान में, क्वेझर उड़ीसा में स्थित है, यहाँ से अबरख मिलता है, लेकिन जो अबरख होता है ये भी आपके लो क्वालिटी का अबरख होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2 1 नहीं 2 4 2 4 1 3, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सबसे अधिक जो है अबरख का उत्पादक राज्य कौन है? तो आंध्र प्रदेश है। कौन है? आंध्र प्रदेश राज्य है। भारतमाला परियोजना से भारत का निम्न में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र संबंधित है? ये BPSC का पूछा हुआ सवाल है। भारतमाला परियोजना से भारत का निम्न में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र संबंधित है? तो कौन संबंधित है? सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर आपके संबंधित है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका हमने जब हमने एग्जाम दिया था तो इसे हमने गलती बना दिया था, हमने इसे मारा था सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर और बंदरगाह, लेकिन इसका आंसर क्या होगा? सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जो है बिहार सरकार के 7 निश्चय पार्ट 2 में शामिल नहीं है? इसे आप लोग जो है ना नोट करके लिख लीजिए कॉपी में, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। 7 निश्चय 1 के बारे में पूछा जा चुका है, अब 7 निश्चय 2 के बारे में आपसे पूछा जाएगा, तो इसमें कौन शामिल नहीं है? स्वच्छ गांव समृद्ध गांव शामिल है, सशक्त महिला सक्षम महिला शामिल है, सुलभ संपर्कता शामिल है, जबकि बाल विकास राज्य का विकास शामिल नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लिखिए ये 7 निश्चय को, 7 पॉइंट इसमें। पहला क्या है? युवा शक्ति बिहार की प्रगति, युवा शक्ति बिहार की प्रगति। दूसरा है सशक्त महिला सक्षम महिला। तीसरा है हर खेत की पानी, हर खेत हर खेत को पानी। चौथा है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। पांचवा है स्वच्छ शहर विकसित शहर। छठा है सुलभ संपर्कता। सातवां है सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। ये नोट कर लीजिएगा, पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में। वर्ष 2019-20 में बिहार में किस श्रेणी के बिजली उपभोक्ताओं की संख्या सर्वाधिक है? तो सिंपल बात है, बिहार में क्या है, उद्योग ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा व्यवसाय भी नहीं है, ज़्यादा कृषि में भी इस्तेमाल नहीं होता हुआ, कहाँ इस्तेमाल ज़्यादा होता हुआ, घरेलू में। वर्ष 2019-20 में बिहार में किस श्रेणी में बिजली उपभोक्ता की संख्या सर्वाधिक है? कहाँ पर है? घरेलू में। कितना है? 91.6%, 91.6%। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? तो गोपालगंज में सर्वाधिक लिंगानुपात है। कितना है? 1021 है 1000 पुरुष पर, 1000 पुरुष पर। सबसे कम लिंगानुपात किसका है? तो मुंगेर का है। किसका है? मुंगेर का सबसे कम लिंगानुपात है। उसके बाद याद रखिएगा कि बिहार का जो जनसंख्या घनत्व है कितना है? तो पूरे भारत में सबसे अधिक है, 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। बिहार में सबसे अधिक जनसंख्या किस डिस्ट्रिक्ट का है? तो शिवहर का। किसका है? शिवहर का। ठीक है, शिवहर का है। कितना है? 1880 है। कितना है? 1880 है। बिहार का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट कौन है क्षेत्रफल के हिसाब से? तो शिवहर है। और जनसंख्या के हिसाब से शेखपुरा है। बिहार का लिंगा अनुपात कितना है? तो 918 है 1000 पुरुष में। अगर पूछा जाएगा कि बच्चों का लिंगानुपात कितना है, ये BPSC का पूछा हुआ सवाल है, 935 है 1000 में। इतना आपको याद रखना है। निम्न में से कौन जो है मानव विकास सूचकांक में शामिल नहीं है? जीवन प्रत्याशा शामिल है, प्रति व्यक्ति आय, शिक्षा शामिल है, सामाजिक असमानता शामिल नहीं है। मेरा गांव मेरा बैंक अभियान निम्न में से किस बैंक ने प्रारंभ किया है? तो SBI bank ने प्रारंभ किया है, SBI bank ने प्रारंभ। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने अखिल भारतीय थोक कीमत सूचकांक के लिए आधार वर्ष 2009-5 से बदलकर किस वर्ष को बनाया है? तो 2011-12 को बनाया है, 2011-12 को बनाया है। बिहार में नवीनतम वार्षिक प्रति व्यक्ति बिजली का उपभोग है तो न्यूनतम है। कैसा है? न्यूनतम है। कितना है? तो 350 किलो वाट है, 350 किलो वाट। इसे नोट कीजिएगा, किलो वाट, ये BPSC के द्वारा पूछा जाता है, ठीक है, ये डाटा को। भारत में कपास का औसत उत्पादन किस राज्य में सर्वाधिक है? तो गुजरात राज्य में सर्वाधिक है, तो ऑप्शन दिया गया नहीं है। कौन सा राज्य 2021-22 में भारत का शीर्ष चीनी उत्पादक राज्य है? तो महाराष्ट्र है पहला, सेकेंड में उत्तर प्रदेश है, तीसरा में कर्नाटक है, तीसरा में कर्नाटक है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम।
मंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को किस वर्ष तक बढ़ा दिया गया है? तो 2025-26 तक बढ़ा दिया गया है। और बोला गया है कि 40 लाख जो व्यक्ति हैं उन्हें अस्थायी रोजगार देने का प्रयास किया जाएगा। मतलब 40 लाख व्यक्ति को जो है अस्थायी रोजगार के अवसर पैदा किया जाएगा प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत। देखिए सरकार, जो ये सरकार वर्तमान में बोलती तो बहुत है, लेकिन आपको पता है कि होता क्या है, आप लोग समझदार हैं, बोलने की ज़रूरत नहीं है। बैंकों, NBFC और अन्य विनियमित संस्थाओं में ग्राहक सेवा की गुणवत्ता का मूल्यांकन करने के लिए गठित RBI समिति के प्रमुख कौन है? तो BP कानूनगो हैं, BP कानूनगो हैं। भारतीय रिजर्व बैंक RBI द्वारा सरकार को 2021-22 के लिए अधिशेष ट्रांसफ़र क्या है, मतलब कितना ट्रांसफ़र किया गया है? तो 30,307 करोड़ रुपये का, 30,307 करोड़ रुपये का ट्रांसफ़र किया गया है सरकार को RBI के द्वारा सरप्लस को। वर्ष 2021 में रेमिटेंस के लिए शीर्ष प्राप्तकर्ता देश को सही क्रम का चयन करना है। तो सबसे अधिक जो रेमिटेंस जो हमारे भारत के नागरिक हैं सऊदी अरब अमेरिका में जाके कमा रहे हैं और अपने फैमिली के लिए भारत में पैसा भेजते हैं, उसे रेमिटेंस बोला जाता है। तो सबसे अधिक जो रेमिटेंस भारत में आता है, उसके बाद मैक्सिको में आता है, मैक्सिको के बाद आपके कहाँ आता है? चीन में, और उसके बाद फिलीपींस में आता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। टोटल 150 प्रश्न को डिस्कस किया गया। आपको वीडियो कैसा लगा आप सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए thank you.